आज हम एक sling bag बनाएँगे। इसके लिए हमने साढ़े नौ इंचज़ बाय साढ़े सात इंचज़ के दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं और दो रबर शीट के पीसेस और तीन अस्तर के पीसेस, एक, दो और तीन। पहले हम ये फैब्रिक के पीछे रबर शीट जोड़ेंगे, चारों साइड से हम सिलाई करेंगे। ऐसे ही ये जो दूसरा पीस है इसके ऊपर हमें ऐसे सिलाई करना है। साढ़े नौ इंचेस इसकी हाइट है और साढ़े सात इंचेस इसकी विड्थ है। ऐसे हमने ये दोनों के पीछे रबर शीट अटैच की है और ये रबर शीट 1.5 mm की है। इसके बाद हमने ये एक पैच लिया है, आप हाथ से भी एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं। यहाँ पर ये पैच साढ़े छः इंचेस बाय सात इंचेस का है, तो ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे। एक के ऊपर हम चारों साइड से हम सिलाई करेंगे। ऐसे हमने ये पैच जॉइन किया है। इसके बाद हम ये दूसरा पीस लेंगे और ये तीन में से एक अस्तर का पीस लेंगे, इसके बैक साइड में रखेंगे। यहाँ पर ऊपर की साइड से हमें दो इंच मार्क करना है, दो इंच हम मार्क करेंगे और ये मार्किंग के ऊपर हमें अस्तर के साथ साथ ही इसे कटिंग करना है। एक साइड हम लेंगे, साढ़े सात इंच के हमें दो जीपर्स लेना है, इसमें से हम एक लेंगे सीधी साइड और अस्तर की सीधी साइड हम ये सीधी साइड हम ऐसे रखेंगे और यहाँ पर सिलाई करेंगे। ऐसे हमने ये अस्तर अंदर की साइड में करके यहाँ पर टॉप स्टिच किया। फिर से एक बार दिखा देती हूँ। ये ऊपर की साइड हमें इस तरह से जोड़ना है और ये अस्तर बैक साइड में इसके ऊपर हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे यहाँ पर सिलाई करने के बाद ये अस्तर और ये फैब्रिक हमें ऊपर की साइड में करना है और यहाँ पर हम सिलाई करेंगे। ऐसे ही हमें हमने इसके ऊपर की थी, ये अस्तर बैक साइड में करके इसके ऊपर हमने टॉप स्टिच किया था। यहाँ पर टॉप स्टिच होने के बाद हम यहाँ से रनर डालेंगे और रनर डालने के बाद हमें चारों साइड से सिलाई करके ये अस्तर और फैब्रिक साथ में जॉइन करना है।
ऐसे ये एक पार्ट रेडी हो गया। इसके बाद हम साढ़े सात इंचज़ की दूसरी ज़ीपर हम लेंगे। यहाँ पर सीधी साइड और ये अस्तर की सीधी साइड हम यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। यहाँ पर सिलाई होने के बाद हम ये अस्तर अंदर की साइड में करेंगे और यहाँ पर हमें टॉप स्टिच करना है और ये हम यहाँ से यहाँ तक जोड़ देंगे। ऐसे हमने ये एक पार्ट बना लिया है। इसके बाद हम ये दूसरा पीस लेंगे। सीधी साइड यहाँ पर जिप के ऊपर की साइड में हमें रखना है और ये अस्तर इसके जिप के बैक साइड में सिलाई करेंगे और टर्न करके इसके ऊपर भी हमें टॉप स्टिच करना है और इसी तरह से हमें जॉइन करना है। ऐसे हमने ये दोनों पार्ट्स जॉइन किए। इसके बाद हमने यहाँ से रनर डाला है, ये फ्रंट साइड है और इसके बाद हम 50 इंचज़ का एक बेल्ट लेंगे। इस तरह से हमने लिया है। जहाँ पर लेस मिलेगी वही शॉप में आपको ऐसे मिल जाएगा। ये मल्टी कलर्स में भी मिलता है। और इसके बाद यहाँ पर हम सिलाई करेंगे और इसकी दूसरी साइड हम यहाँ पर जोड़ेंगे। ऐसे हमने ये बेल्ट जॉइन किया है दोनों साइड से। इसके बाद ये बेल्ट अंदर की साइड में रखेंगे और यहाँ पर हम ऐसे फोल्ड करेंगे और तीनों साइड से हमें यहाँ से यहाँ तक सिलाई करके जोड़ना है। ऐसे हमने तीनों साइड से जॉइन किया। ये जॉइन करने के बाद ये ऐसे पाइपिंग लेके भी ऐसे आप पाइपिंग कर सकते हैं या फैब्रिक, ये जो अस्तर का पीस है इसकी भी पाइपिंग ऐसे, ये पाइपिंग ऐसे कर सकते हैं। और ये इसके बाद हम ये कॉर्नर्स से कट करेंगे और यहाँ से हम सीधी साइड करेंगे, सीधी साइड करेंगे। ऐसे ये हमारी sling bag तैयार हो गई। या आप पार्टी में भी लेके जा सकते हैं। बैक साइड में ये एक पॉकेट।